देखिए, हमारे देश में जिस तरह से रेप की घटनाएं बढ़ रही है, आप सभी को पता होगा, कोलकाता में, फिर बिहार में, फिर महाराष्ट्र में, फिर दिल्ली में, हर जगह कभी ना कभी आप सुनते आ रहे होंगे। लेकिन अभी एक मामला सबसे ज़्यादा चर्चा का विषय बना था। कोलकाता में मोमिता नाम की एक डॉक्टर का, लेडी डॉक्टर थी जो कि अभी ट्रेनिंग कर रहे थे, उसका रेप हुआ। इसके बाद मामला बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड हुआ। उसके बाद पश्चिम बंगाल में एक सरकार के द्वारा देखिए पारित किया गया है बिल, एंटी रेप बिल, जिसमें 5 सितंबर को यह लागू हो जाएगा हमारे पश्चिम बंगाल में। सिर्फ 10 दिनों के अंदर फांसी की सज़ा हो जाएगी। इस मामले में 10 दिनों के भीतर आरोपी को फांसी की सज़ा दी जाएगी। हालांकि पूरा मामला क्या आप इस पर जाकर गूगल पर सर्च कीजिएगा। लेकिन हम अभी बिहार के सिवान जिले में हैं और एक पेड़ पे हमको कुछ ऐसा दिखा कि मुझे लगा आप सबको दिखाना चाहिए। अब सोचिए, जिस देश में, जिस राज्य में लोग पेड़ों को नहीं छोड़ रहे हैं, देखिए कि पेड़ पर किस तरह से, मतलब इसको रेप ही एक तरह से आप कह सकते हैं, किस तरह से काटा गया होगा इस पेड़ को। दिखाइए एक बार। कहा जाता है कि पेड़ लगाना चाहिए, पहले लोग प्रेम करते थे पेड़ों से और ज़्यादातर संख्या में पेड़ लगाते, लेकिन आज जिस तरह से पेड़ों की कटाई हो रही है और उसके बाद उसके बाद देखिए किस तरह से इस पेड़ को नोचा गया है, मतलब इस कह सकते हैं कि पेड़ का रेप एक तरह से किया गया है। और इस तरह का मामला करने वाले बिहार में या फिर देश में जहाँ भी इस तरह का लोग करते हैं, कहीं ना कहीं ये बहुत ज़्यादा गलत है, क्योंकि ऐसा नहीं करना चाहिए। दिल टूटे aashiq होते हैं, लफुआ कह सकते हैं इसको, aashiq नहीं कहिए। aashiq जो होते हैं बहुत ईमानदार होते हैं, अपनी महबूबा के लिए बहुत ईमानदार होते हैं, लेकिन ये जो aashiq होते हैं लफुआ कटे कह सकते हैं इनको। दिल बना देंगे आकर के, लड़की का नाम लिख देंगे, लड़कियों को बदनाम कर देंगे। क्या क्या लिखा हुआ है, डी के पी के के देखिए यहाँ पर आर लिखा हुआ है, डी के लिखा हुआ है और काटा गया है। और देखिए एक लड़की का नाम भी, हालांकि उसको हम ब्लर कर देंगे, लेकिन एक लड़की का इस पर नाम लिखा हुआ है जिसको अपने मुंह से हम नहीं कह सकते हैं, क्योंकि उस नाम की हजारों लड़कियां होंगी। इसको मैं ब्लर कर दूंगा, लेकिन देखिए किस तरह से काट काट करके पेड़ पे इस तरह से किसी लड़की का नाम लिखना। सोचिए इस नाम की जितनी लड़कियां होंगी इस गाँव में, वो लड़की अगर इस रास्ते से गुजरे और यहाँ पर कोई लफुआ लड़का उस लड़की का नाम ले ले तो कितना शर्मसार होगी वो लड़की, उसका परिवार, और फिर दो घरों में विवाद होगा। लेकिन जिस तरह से इस पेड़ को काटा गया है, मुझे लगा कि इस चीज़ को दिखाना चाहिए और उसके बारे में मैं चाहूँगा जिला के डीएम से भी कि इस तरह का एक कानून पारित होगी, जो भी इंसान पेड़ पर काटते हुए या फिर पेड़ पर इस तरह का रेप करते हुए पेड़ के साथ पकड़ा जाता है, उसके ऊपर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि यह काम गलत है हमारे नज़र में भी और आपके नज़र में गलत है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये बहुत बड़ी समस्या है। सोचिए हमारे देश में जो लोग पेड़ों के साथ खिलवाड़ कर सकते हैं, वो लड़कियों के साथ खिलवाड़ कैसे नहीं कर सकते हैं। आप सोचिए, यह पेड़ जो हमें ऑक्सीजन देता है, जो पेड़ हमें मतलब आज़ादी देता है सांस लेने का, उस पेड़ के साथ इस तरह का करना कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा गलत है। तो कहीं ना कहीं आप लोग इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और इस तरह का कोई लुच्चा लफंगा लड़का मिले जो पेड़ों के साथ इस तरह का घटना करते हुए नजर आए, इस तरह से पेड़ों को काटता हुआ नजर आए या फिर अब किसी लड़की का नाम लिखता हुआ नजर आए, उसको पकड़ करके कूट दीजिए आप लोग।